दिल्ली में आज मेयर के चुनाव से पहले एक बहुत बड़ा सियासी बवाल शुरू हो गया है. BJP ने आरोप लगाया है कि आम आदमी पार्टी ने BJP के पार्षदों को वोट के बदले करोड़ों रुपए कैश और बड़े पद का ऑफर दिया है. BJP ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दावा किया कि उसके 10 पार्षदों से आम आदमी पार्टी नेताओं के संपर्क है और करोड़ों रुपए का लालच देकर अपने पक्ष में वोटिंग करने के लिए कहा गया है. BJP ने आरोप लगाया कि पार्षदों की खरीद फरोख्त करने के लिए ही आम आदमी पार्टी एमसीडी की बैठकों में हंगामे कर रही है.
आज हम आम आदमी पार्टी के भ्रष्टाचार का उजागर करने के लिए एकत्र हुए हैं. आज महापौर का चुनाव है, स्टैंडिंग कमेटी के सदस्यों का चुनाव है, उप महापौर का चुनाव है और हमारे पार्षद जिनकी संख्या लगभग 10 यहाँ जो उपस्थित हैं, इन सबको भ्रष्टाचार करके अपने पक्ष में मतदान के लिए इनसे संपर्क किया गया है और करोड़ों का ऑफर दिया गया है एक एक वोट के लिए. हम इसकी कड़े शब्दों में निंदा करते हैं. जो पार्टी ईमानदारी की बात करती थी, आज वो भ्रष्टाचार करके दिल्ली नगर निगम के भाजपा के सदस्यों को अपने पक्ष में वोट डालने के लिए पैसे और पदों का प्रलोभन दे रहे हैं.
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।